खुले आसमान के नीचे हाथों में राइफल लिए ये शखस बच्चों को पढ़ा रहा है का खा खा गा गा लिखने पर बच्चों को पैसे देने की बात भी कर रहा है बंदूक की नोक पर बच्चों को पढ़ाने का ये वीडियो सोचल मीडिया पर खुब वाइरल हो रहा है वाइरल हो रहा है ये वीडियो मुजफरपुर के मिठन पुरा इलाके का है हाला कि वीडियो का पनाया गया है अभी इसकी जानकारी नहीं हो पाई है हाथ में राइफल लिये शख्स ने खुद अपने मुबाइल से ये वीडियो बनाया है और बार-बार बंदूक भी दिखा रहा है दखो तुम लोग क्या पढ़ाई हो रहा है है ना पहले-पहले लिखो पुरा पुरा लिख लिख करके देखाओ हमको है ना सब बच्चा लोग जो जो बैठेगा सबको पैसा मिलेगा हाँ सब पढ़ो पढ़के देखाओ हाँ ना चलो पढ़ो तुम रखो फिर उसको वो कहां गिया देखाओ तुम क्या लिखा है वो बेरियां से मिटा रहा है इसको पैसा नहीं मिलेगा इसको देख लिजेए इसको पैसा नहीं मिलेगा वीडियो वाइरल होने के बाद पुलिस हरकत में आ गई वही हात में अत्यार लिए शक्स की पहचान एक पांध दुकानदार की रूप में की गई है नगड येस पी राम नरेश पासवान ने मामल जरूरत है ऐसे सनकी लोगों के खलाव सक्त कारवाई किये जाने की ताकि ऐसी मानसिक्टा रखने वाले दूसरे लोगों को भी इससे सबक मिल सके